नमस्कार, यहाँ पर मैं आपको शोल्डर जॉइन करना बताऊंगी बिल्कुल सफाई से और बहुत ही आसान तरीके से। तो यहाँ पर बैक वाला गला जो है वो मैंने उरे पट्टी के साथ बनाया है। आप अगर बुकरम के साथ बनाते हो तब भी इसी तरीके से करना है। यहाँ पर मैंने उरे पट्टी जो है वो इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो ये कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन एक स्टेप पहले मैंने जो फ्रंट वाला गला है वो कंप्लीट कर लिया है और इसको इस तरीके से हमने फोल्ड करना है और यहाँ पर हमने शोल्डर जॉइन करना है। तो उरे पट्टी जो लगाई है बैक वाले पे, तो उरे पट्टी के एक उरे पट्टी के साथ ही हमने बिल्कुल बराबर करके नहीं रखा है, उसको बढ़ा हुआ रखा है इस तरीके से। एक तरह एक बार फिर से दिखा देती हूँ ऐसे। तो इसको उसके ऊपर फ्रंट वाले गले के ऊपर ओवरलैप करना है और एक सिलाई लगा देनी है। दूसरी साइड भी आप ध्यान से देख लीजिए। तो ये हमारी उरे पट्टी लगी हुई है। यहाँ पर हमने जो फ्रंट वाला गला है वो उरे पट्टी के साथ रखा है नीचे करके, इसके ऊपर चढ़ाया नहीं है। और उरे पट्टी को हम इस तरीके से इसके ऊपर ओवरलैप कर देंगे। ऐसे खुला है ऐसे, अब इसको ऐसे रखेंगे। यहाँ पर अगर बुकरम लगाई है तब भी आपने ऐसे ही करना है और यहाँ पर आप स्टिच लगा देना। अब ये स्टिच लग जाएगा तो हम इसको इस तरीके से सीधा करेंगे। तो ये देखिए कितनी सफाई से हमारा जो शोल्डर है वो ज्वाइन हो गया है। इस यहाँ इस तरफ भी हम इस तरीके से इसको सीधा कर लेंगे। तो ये हमारा शोल्डर जो है वो जुड़ गया है। अब अपने बैक पार्ट में जो बैक पार्ट में ये वाली सिलाई हम कंप्लीट कर लेंगे। तो इस सिलाई को कंप्लीट करने से पहले हमने शोल्डर जो है वो ज्वाइन करना है। यहाँ पर उरे पट्टी की जगह पे कोई भी डिज़ाइन वाला गला हो सकता है, पे उसमें बुकरम वाला गला भी हो सकता है। तो आपने सेम प्रोसेस सबके लिए करना है। तो उरे पट्टी के साथ जब हम गला बनाते हैं तो नीचे वाला जो कुर्ती का कपड़ा है उसको हमने सीधा करना है, अच्छे से सफाई से रखना है और उरे पट्टी जो होती है वो अपने आप ही मुड़ती जाती है। तो यहाँ पर हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं। फिर हम आपको इसको गले को दिखाएंगे उरे पट्टी के साथ भी आपका गला जो है वो कितना सफाई से आता है। सिर्फ उरे पट्टी वाला जब भी गला बनाएं तो उसके ऊपर आपको प्रेस ज़रूर करना है। प्रेस करने के बिना आपकी थोड़ी सी ऐसी आती है, जैसे यहाँ पर मैंने अभी प्रेस नहीं किया है तो कैसे आ रही है, ये थोड़ी सी उठी हुई आ रही है। तो अब हम इसको प्रेस करके दिखाते हैं। प्रेस करने के बाद ये बिल्कुल सफाई से आ जाती है, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। और आपके जो शोल्डर हैं वो भी आप देख लीजिए कितनी सफाई से यहाँ पर जुड़े हुए हैं यहाँ पर। और ये हमारा प्रेस करने के बाद का लुक है। तो प्रेस करने के बाद इसकी सफाई जो है वो इतने इतनी फिनिशिंग के साथ उरे पट्टी वाला गला बनता है। ये देखिए यहाँ पर देख लीजिए ये, और ये बैक साइड से। Thank you for watching.